मेरे प्यारे कांगरिस किसाथियों, किसान, मजदूर भाईयों और बहन, आज किसानों, मजदूरों और महनत कम्षों के सबसे बड़ा हमदर्द महात्म गांदी की जैन्ती है गांदी जी कहते थे कि भारत की आत्मा भारत के गाव, खेत और खलियान में बस्ती है आज जै जवान, जै किसान का नारा देने वाले हमारे पुर्व प्रदन मंत्री श्री लाल बहादुर शास्त्री जी की जहिंती भी है लेकिन आज देश का किसान और केट मजदूर, क्रिशी विरोदी तीन काले कनूनों के खिलाफ सरकों पर अंदोलन कर रहे हैं अपना खुन पसीना देकर देश के लिए अनाज उगाने वाले अनदाता किसान को मुदी सरकार खुन के आसो रुला रही है कोरोना महमारी के दोरान हम सब ने सरकार से मांग कीती कि हर जरूरत मंद देश वासी को मुद्ध में अनाज मिलना चाहिए तो क्या हमारे किसान भाईयों के बगए यह संभावता कि हम करोरों लोगों के लिए दो वक्त के भोजन का प्रवान कर सकते थे आज देश के प्रदनमंत्री हमारे अनदातक किसानों पर घुर अन्याय कर रहे हैं उनके साथ नाइंसाथी कर रहे हैं जो किसानों के लिए कानून बनाए गएं उनके बारे में उनसे सला मश्विरा तक नहीं किया गया बात तक नहीं की गई यही नहीं उनके हीतों को नाजरांदास करके सिरफ चांद दोस्तों से बात करके किसान विरोधी तीन काले कानून बना दिये गएं जब संसद में भी कानून बनाते हैं वक्त किसान की आवाज नहीं सुनी गई तो वे अपनी बात शांती पूर्वक रखने के लिए महात्मगांदी जी के रास्ते पर चलते हुए मजबूरी में सरकों पर आयें लोक्तंत्र विरोधी जन विरोधी सरकार द्वारा उनकी बात सुनना तो दूर उन पर लाथियां बरसाए गई भाईयों और बहनों हमारे किसान और खेट मजदूर भाई बहन आखिर चाहते क्या बस सिरफ इन कनूनों में अपनी महेनत की उपच का सही दाम चाहते हैं यह उनका बुनियादी अधिकार है आज जब अनाज मंदिया खतम कर दी जाएगी जमकोरों को अनाज जमा करने की खुली चूट दी जाएगी किसान भाईयों की जमीने खेटी के लिए पुंजी पतियों को सौप दी जाएगी तो करोरों छोटे किसानों की रक्षा कौन करेगा किसानों के साथ ही खेट मजदूरों और बटाएदारों का बविश जुरा है अनाज मंदियों में काम करने वाले छोटे दुकंदारों और मजदूरों का क्या होगा उनके अधिकारों की रक्षा कौम करेगा क्या मोदी सरकार ने इस बारे में सोचा है कांग्रेस पार्टी ने हमेशा हर कानून जन सेमती से ही बनाया है कानून बनाने से पहले लोगों के हीतों को सबसे उपर रखा है लोगतांतर के माइने भी यही है कि देश के हर निरने में देशवास्यों की सेमती हो लेकिन क्या मोदी सरकार इसे मानती है शायद मोदी सरकार को याद नहीं है कि वो किसानों के हक के भूमी के उचित मुवजा कानून को ओर्डिनेंस के माडियम से भी बदल नहीं पाए थी इन तीन काले कानूनों के किलाफ भी कांग्रिस पार्टी संघर्ष कर्टी रहेगी आज हमारे कर्यकरता हर विड़न सबाक्षेत्र और जिले में किसान और मजदूर के पक्ष में अंदोलन कर रहे हैं मैं दावे के साथ कहना चाहती कि किसान और कांग्रिस का या अंदोलन सफल होगा और किसान भाईयों की जीट होगी जै हिंड कर दो